आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
शास्त्रीपुरम जनसेवा समिति ने नवनिर्वाचित एमएलसी विजय शिवहरे और महापौर नवीन जैन का स्वागत सम्मान समारोह आयोजित किया। समारोह में बड़ी संख्या में लोग शामिल थे। शास्त्रीपुरम के बाशिंदों ने अतिथियों को पुष्पहार, पटिका और साफा से लाद दिया।
महापौर ने शास्त्रीपुरम में विकास की गंगा बहाने का किया वादा। राधे गार्डन शास्त्रीपुरम में भव्य स्वागत समारोह को संबोधित करते हुए महापौर नवीन जैन ने कहा कि शास्त्रीपुरम नगर निगम को एक वर्ष पहले हस्तांतरित हुआ है। अगर यह इलाका नगर निगम को चार वर्ष पहले मिल गया होता तो यहाँ विकास की गंगा बहा देता। फिर भी अभी छह माह का समय बाकी है। आप शास्त्रीपुरम का विकास होता हुआ देखेंगे। लोगों ने इस पर खुशी जताई कि महापौर शास्त्रीपुरम में विकास करेंगे। हर घर में शुद्ध पेयजल पहुंचेगा। महापौर नवीन जैन ने बताया कि हमने आगरा में पानी की पाइपलाइन बिछाने का अभियान शुरू किया है। साढ़े चार वर्ष पूर्व जब मैं मेयर बना तो बावन फ़ीसदी पानी की पाइपलाइन थी। आज सड़सठ परसेंट क्षेत्र में हो गई है। मेरा इरादा है कि सड़क भले ही देर से बने, लेकिन पानी की पाइपलाइन बिछे। हर घर में शुद्ध पानी पहुंचाना मेरा लक्ष्य है। आपको यह जानकर ताज्जुब होगा कि नगर निगम की सीमा 1250 किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है। हमने राष्ट्रीय भावना जागृत करने के लिए आगरा में तिरंगी लाइट लगाई है। पच्चीस हज़ार पौधे नगर निगम ने और दस हज़ार पौधे एनजीओ के माध्यम से रोपे गए हैं। मेरा आप सबसे आग्रह है कि घर के सामने पेड़ है तो दो बाल्टी पानी ज़रूर दान करें। शादी की वर्षगांठ की विदाई पर पौधा अवश्य लगाएँ। हमने आगरा को क्लीन और ग्रीन बनाने का अभियान शुरू किया है, जिसमें मदद करें। चार प्रतिनिधि मिलकर करेंगे विकास। विधान परिषद सदस्य विजय शिवहरे ने कहा कि क्षेत्र के निवासियों की प्रत्येक समस्या का समाधान होगा। यहां पर राशन कार्ड समेत सभी योजनाओं के लाभ दिलाने के लिए आधार कैंप लगाए जाएँ। प्रत्येक अधिकारी कैंप में ही समस्या का समाधान करेगा। उन्होंने कहा कि मोदी और योगी सरकार देश और प्रदेश के विकास के लिए काम कर रही है। कोरोना काल में बिना भेदभाव के सबको राशन दिया गया। सरकार प्रत्येक घर में पानी की आपूर्ति नल के माध्यम से करने जा रही है, जो सबसे बड़ी बात है। शास्त्रीपुरम की समस्याओं का समाधान सांसद राजकुमार चाहर, विधायक बेबी रानी मौर्य, महापौर नवीन जैन और मैं स्वयं करूँगा। घर घर कूड़ा कलेक्शन के लिए आभार जताया। स्वागत समारोह के दौरान समिति के सचिव डॉक्टर भानु प्रताप सिंह ने जनता की ओर से एक ज्ञापन पढ़कर सुनाया। उन्होंने मांग की कि शास्त्रीपुरम नाले के अंतिम छोर पर जल निकासी व्यवस्था की जाए। जल निकासी न होने से पिछले चार वर्षों से घरों में पानी घुस रहा है।
समिति को कम्युनिटी सेंटर बनाकर दिया जाए ताकि न लाभ न हानि के आधार पर इसका संचालन किया जा सके। आश्वासन दिया कि यहाँ की समस्याओं का समाधान होगा। महापौर और एमएलसी ने शास्त्रीपुरम जनसेवा समिति का पदेन संरक्षक बनने की सहमति दी। शास्त्रीपुरम में घर घर कूड़ा कलेक्शन करने, सड़कों का निर्माण, पुलिया बनवाने, पार्क का सौंदर्यीकरण और हाईमास्ट लाइट लगवाने के लिए महापौर का आभार प्रकट किया गया। सरकार की लाभकारी योजना बताई। समिति के अध्यक्ष एवं पार्षद मंजू वाशने तथा पार्षद कमलेश कुमार जाटव ने अतिथियों को ज्ञापन दिया। श्री जाटव ने सरकार की लाभकारी योजनाओं के बारे में जानकारी दी। इस दौरान असिस्टेंट प्रोफेसर चयन में पूरे प्रदेश में द्वितीय रैंक हासिल करने पर श्री ओसवाल चाहर को सम्मानित किया गया। तमाम लोगों ने अपने क्षेत्र की समस्याएँ बताई, जिन्हें मौके पर ही नगर निगम अधिकारियों को हल करने का निर्देश महापौर ने दिया। उल्लेखनीय उपस्थिति। डॉक्टर नवीन शर्मा एडवोकेट, राजकिशोर परमार, सुरेंद्र सिंह, विमल जाटव, के के शर्मा, कुलकेंद्र, अनिल सारस्वत, सौरभ भारती, लव अवतार, पवन चौधरी, अखंड प्रताप, जावित्री धाकड़, मुकेश गोयल, इंदु सिंह, श्रीमती पूनम शर्मा, कृष्ण गोपाल आदि की उपस्थिति रही। सी न्यूज़ के लिए विजय भगेल की रिपोर्ट।